आदर्निया महामहीम राश्ट्रपती श्रीमती ड्रॉपदी मुर्मूजी नमस्कार, मैं डॉक्टर मिर्यूसाथ इस देश की एक आम नागरिक, एक औरत आज मैं इस विडियो के माध्यम से आप तक एक अपेल पहुँचाना चाहती हूँ यह पील मैं पूर्ण रूप से एक औरत, एक इनसान होने की हैसियत से कर रही हूँ पिछले धाई महीने से हमारे देश का एक राज्य, मनिपुर, जातिय हिंसा की आग में जल रहा है इस आग की लपट में डेर सो से अधिक लोग आ चुके हैं जिन में पुरुष, महिलाएं और बच्चे सभी शामिल हैं मगर आज एक जगहन्य वजह से मेरी आत्मा काम उठी है और हिंसा को बढ़ावा देकर लाशों पर अपनी सत्ता की नीव रखकर कटे हुए नर्मुंडो से अपना सिंहासन सजाने वाले एक सरकार की डर के बावजूद मेरे लब खुल पड़े हैं कुकी जनजाती की दो महिलाओं को सरयाम नग नवस्था में सैकणों की तादाद में मैतेई मर्द एक मैदान में ले जाते हैं उनके शरीर के साथ खिलवाड करते हुए उनकी निश्चित मृत्यू की ओर आज करोडों लोग वो विडियो देख रहे हैं कुछ मानफता की मौत का शोक मना रहे हैं कुछ पित्रे सत्ता के द्वारा औरत के शरीर को जंग में जीत या हार का हथियार और परणाम दोनों बनते हुए बस देख रहे हैं आप भी एक महिला हैं एक आदिवासी महिला हैं इस देश का इतिहास सदियों से मूल निवासी महिलाओं के साथ हुए हिंसा को देखता आ रहा है। आप भी जानते हैं। आपका देश के सरवोच्चपद पर होना सभी महिलाओं के लिए गर्व और आश्वाशन का विशय था। फिर आप चुप क्यूं हैं। आपके पास वो अधिकार है, वो ताकत है, जो हम जैसी आम महिलाओं में नहीं है, आम आम नागरिकों में नहीं है। आप शान्ती की अपील करेंगी, तो शायद देश की विभिन समुदायों में हिंसा को पालने वाली सरकार की डिनर टेबल से गिरते, लोगों के मांस के टुकरों पर पलने वाली देश की मीडिया को मनिपूर का एहसास हो। शायद आपके कहने से दुनिया में बच्चते भारत के डंके की आवास की शोर में कहीं उन्हें उन दो कुकी लड़कियों की आखों में गूंचती चीख सुनाई दे। शायद सरकार को ही गोश्ट नोचते नोचते या याद आ जाए कि ये तो इनसान का है। औरत का शरीर इस देश में बहुत सस्ता है। शायद आपकी आवाज से उसे कोई भाव मिले। इसलिए मैं आपसे करबर्ध प्राथना करती हूँ। उन दो कोकी महिलाओं के लिए जो उन सो आदमियों के नंगे जीत की एक कातिल, बुजदिल, फासिवादी सरकार की और पित्री सत्ता की बली चढ़ गई। मनिपूर को बचा लीजे। वहां की ओर्तों को बचा लीजे। अब आप ही कुछ कर सकती है।